इससे पहले देखा गया है कि काव्या किस तरह किंजल और अनुपमा के बीच नफरत की दीवार बनाने की कोशिश कर रही है। किंजल के साथ अपने गिरते समीकरणों को बचाने के लिए अपने स्वाभिमान से समझौता करने वाली अनुपमा को आखिरकार समझ आ गया है कि किंजल का दिमाग खराब करने के पीछे कोई और नहीं बल्कि काव्या है। इस प्रकार अनुपमा पूरे शाह परिवार के सामने काव्या का सामना करती है। जैसे ही काव्या और किंजल देर रात पार्टी करके ऑफ़िस से लौटते हैं, अनुपमा किंजल से परिवार को न बताने और उन्हें घर के बाहर इंतज़ार करने के लिए कहती है। अनुपमा किंजल को यह एहसास दिलाते हुए भी डांटती है कि उसके तनाव में किसी ने खाना नहीं खाया, लेकिन बदले में अनुपमा को जो मिलता है वह केवल किंजल का अशिष्ट जवाब और उसका ताना होता है। अंत में अनुपमा किंजल का ब्रेन वॉश करने के पीछे काव्या की गलत रणनीतियों से तंग आ चुकी है। इस प्रकार अनुपमा काव्या को रडार पर ले जाती है और उसके चेहरे पर युद्ध शुरू कर देती है और कहती है कि वह उसका उपयोग करके परिवार को तोड़ने को स्वीकार नहीं करेगी। नवीनतम ट्रैक दिखा रहा है कि किंजल अनुपमा और परिवार के खिलाफ खड़ा है, जहां राखी ने भी शाह परिवार को उसी पर चेतावनी दी थी। इस बिंदु पर बड़ा मोड़ है, जहां अनुपमा काव्या के नाटक से तंग आ चुकी है और उसे यह सब रोकने और अपने बच्चों को उकसाने की चेतावनी दी है। हालाँकि आगे जहां अनुपमा को पूरी तरह से असहाय देखकर काव्या मुस्कुराती है, जहां अनुपमा ने वास्तव में काव्या को छोड़ दिया क्योंकि उसने परिवार को उजाड़ने की योजना बनाई थी। दूसरी तरफ़ किंजल का काव्या के नाटक की ओर बहुत अधिक झुकाव है, जहां नया हंगामा और नाटक है। यह देखना दिलचस्प होगा कि शो में अगला ट्विस्ट क्या होगा, अनुपमा का अगला कदम क्या होगा। पहले देखा गया था कि किंजल घर में काफी ड्रामा करती है, जहां वह पूरी तरह से बदल जाती है। पहले किंजल समर का साथ देती थी और अच्छी बनती थी, लेकिन अब वह समर को भी खड़ा करने से इनकार कर देती है। किंजल अब पूरी तरह से बदल चुकी है, जहां वह शाह फैमिली के लिए नए निगेटिव हो गई है। समर इस प्रकार नंदिनी से मिलने जाता है और अपनी समस्याओं को उसके साथ साझा करता है। समर और नंदिनी चर्चा करते हैं कि वे काव्या के बारे में सभी समस्याओं का मूल कारण है। देखना दिलचस्प होगा कि शो में आगे क्या होता है।